Hello everyone, I'm Jay Bhatt and you're watching SG Trader. दोस्तों आज nifty और banknifty दोनों फ्लैट ओपन हुए थे और वहीं से एक कंटिन्यू हमने फॉल देखा था। आज ज़्यादा nifty भी वीक था और banknifty लास्ट आवर में ही वहाँ पे थोड़ा वीक हुआ था, बाकी वो एक कंसोलिडेशन जोन में गया था जैसा कल एक प्रिडिक्ट किया था। आज सुबह मैंने ग्रुप में यहाँ पे बताया था आप लोगों को कि कल का लो यानी कि प्रीवियस डे हमारा होता है मंडे का, सॉरी ट्यूसडे, अगर वो यहाँ पे फेल हो जाता है तो हमें काफ़ी अच्छा सा एक फर्दर हो जाता है, जो यहाँ पे लिखा था कि हम फर्दर डाउन देख सकते हैं। फिर आज जो हमारा एस टी बी डी था बजाज फाइनेंस, उसको भी एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिला होगा। और मैंने ये मेरे ग्रुप में सुबह बताया था कि लोग आज क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कल एक्सपायरी है, फेड मीटिंग है, तो आज यहाँ पे हो सकता है कि साइडवेज निकल जाए, तो उन्होंने शॉर्ट किया था और वो जब जिन्होंने शॉर्ट किया था वो ट्रैप हो गए और दोनों साइड उनका स्टॉप लॉस भी हिट हुआ था दोस्तों। और उसके बाद एक अच्छा सा हमने मूव भी देखा, लास्ट में भी ये एक 2380 से यहाँ पे भी 13 पॉइंट का मूवमेंट आया था last even half an hour के अंदर दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस Telegram पे अभी मेंबर नहीं हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो दोस्तों। तो वहाँ पे मैं जब भी फ्री होता हूँ तो मैं यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ दोस्तों। nifty आज जो क्लोज़ हुआ है 17,221, ये जब क्लोज़ हुआ था ये एडजस्टेड प्राइस है, क्लोज़ के टाइम ये कुछ 207 के आसपास चल रहा था। फ्यूचर 17,247 पे यहाँ पे 26 पॉइंट प्रीमियम सिमिल, कल से यहाँ पे कुछ प्रीमियम कम हुआ है। ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है 3.2%, शॉर्ट बिल्डअप ओवर पीसीआर 0.79, ये अभी भी थोड़ा और नीचे जा सकता है। अगर कल गैप डाउन खुला तो यहाँ पे हम एक बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं सेकंड हाफ में। अगर ये पहले ही हाफ में बाउंस आ गया तो फिर लास्ट सेकंड हाफ में फर्दर फॉल भी हो सकता है, तो वो ध्यान में रखना। nifty बैंक आज जो क्लोज हुआ है 36,786, जो इसका ये एक यहाँ पे सपोर्ट था 36,800, उसके नीचे क्लोज हो गया है। एक्टिव पुट 37,000 जो एक रेजिस्टेंस यहाँ पे हमारे लिए है, अभी भी यहाँ पे स्ट्रेडल बना था 37,000 पे। आज अगर सुबह किसी ने बनाया होगा तो उनको यहाँ पे पैसा भी मिला होगा, अगर उन्होंने लास्ट आवर में बुक नहीं किया तो। एक्टिव कॉल जो है 37,000 रेजिस्टेंस और नीचे में हमें मिलेगा 36,000 एक सपोर्ट मिल सकता है। 3.4% open interest increase, short buildup 0.71 PCR, ये ओवरसोल्ड के काफ़ी नज़दीक है दोस्तों, तो गैप डाउन मिलता है तो वहाँ पे एक बाउंस मिल सकता है। अगर फ्लैट ओपन हुआ तो फर्दर फॉल आएगा, फिर आपको बाउंस जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सेकंड हाफ में हम कर सकते हैं।
अब देख लेते हैं ऑप्शन चेन। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक एंड दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने nifty को मंथ का डेटा रखा हुआ है क्योंकि मंथ में यहाँ पे जो चेंजेस आएगा वो हमें रिफ्लेक्ट होगा अभी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो ये 17,300 के ऊपर सभी में हमने पुट राइटर का एग्जिट होते हुए देखा है और वो आज एक हमने प्रेशर भी देखा था कि जब भी 17,300 के पास जाता है वहीं से एक सेल ऑफ आ जाता था। अभी भी यहाँ पे एक 18,000 पे मंथली में करीबन 20 लैक्स यहाँ पे अभी ओपन है पुट में और 17,500 में भी 20 लाख है एंड फर्दर यहाँ पे और यहाँ पे है 20 लाख 400 और ये अगर ऐड कर देते हो आप 17,300 का 20 यानी कि इन द मनी कितना हो गया आपका मंथली में 80 लैक्स हो गया है। इनकेस अगर आप मानो कि आ, सोचो कल अगर 17,100 के नीचे सस्टेन करने लगता है तो ये जो 18 लाख यानी कि 80 लैक्स जो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है ये हो जाएगा इनका यहाँ पे ट्रैप हो जाएगा और जब ये एग्जिट आएगा तब फिर ये जो 17,000 है वो भी इसको नहीं रोकेगा, ये फर्दर डाउन होके हायर चांस है 16,500 इस बार जा सकता है। तो कल मॉनिटर करना मंथली डेटा 1700 फोर थ्री हंड्रेड से ऊपर का पुट राइटर में क्या हो रहा है। आज भी यहाँ पे काफ़ी एग्जिट हुआ है पर वो भी 10% के आसपास हुआ है, अभी भी काफ़ी डेटा अभी बाकी है। अच्छी चीज़ यहाँ पे और क्या है कि यहाँ पे 17,000 इन द मनी पे कॉल राइटिंग हो रहा है, 17,200 पे भी कॉल राइटर यहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो ये हमें बताएगा कि यहाँ पे कैसे एक अगर कल बिल्डअप होने लगा 17,000 पे यहाँ पे तो फर्दर फॉल देख सकते हैं। आगे, आगे में यहाँ पे देखते हैं तो 5 लाख करीबन यहाँ पे 16,500 और यहाँ पे 16,000 पे ऑलमोस्ट 7 लाख के करीबन यहाँ पे कॉल राइटर्स अभी ओपन है। जो हायर आप देख सकते हो वो है यहाँ पे 15,000 पे, वो है 684। ये जो पोजीशन बनती है दोस्तों वो काफ़ी टाइम पहले बन चुकी होती है। जैसे कि अगर मार्च में किसी ने अगर ये सेल करके रखा हुआ है तो उनका प्रीमियम अभी यहाँ से जिन्हों जितना सेल किया है उससे काफ़ी कम हो गया होता है। तो ये लोग अगर एक्सपायरी भी होगी यहाँ पे इसी के आसपास तो भी इनको लॉस नहीं होगा दोस्तों। तो ये एक बात भी हमें ध्यान में रखना है जब हम दूर का स्ट्राइक को मॉनिटर करते हैं।
nifty बैंक का हम यहाँ पे मंथली का देख लेते हैं, यहाँ पे क्या पोजीशन बन रही है। मंथली में अभी भी यही एक स्ट्रेडल किया था थर्टी सेवन थाउजेंड। आज यहाँ पे कुछ पुट में एग्जिट हुआ है, पर वो भी इतना क्वांटिटी में नहीं हुआ है, ओनली नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड हुआ है। तो अगर कल फेड का जो अगर कोई जो जैसे अभी मान रहे हैं कि यहाँ पे जो उनका जो स्टिमुलस दिया गया था, जो पैसा, वो वापस धीरे धीरे लेंगे, टेम्परिंग होगा, उससे अलावा अगर कुछ नहीं आया तो हो सकता है थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास ही हम दो सौ पॉइंट प्लस माइनस करके ख़त्म कर दे हमारी एक्सपायरी। अगर गैप डाउन खुल गया तो एक हमें देखना पड़ेगा कि थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे क्या पोजीशन बनती है दोस्तों, ये ध्यान में रखना है। यहाँ पे अभी के हिसाब से अभी भी यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड सेम है, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, आज यहाँ पे फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड कम हुआ है। हो सकता है कि यहाँ से ये आगे यहाँ, क्योंकि यहाँ पे बिल्डअप हुआ है four three forty thousand five hundred के आसपास। फिर यहाँ पे हम देखते हैं thirty seven thousand five hundred, four lakh sixty two thousand and two hundred and sixty two. तो कल आपको मॉनिटर क्या करना है, कल आपको यहाँ पे जो मॉनिटर करना है ये वीकली का करना है दोस्तों। वीकली में आप थर्टी सेवन थाउजेंड का डेटा देखना, जिस भी साइड ओ आई कंटिन्यू इंक्रीज होता है और अदर साइड डिक्रीज होता है, उस साइड आप पोजीशन बना सकते हो। स्टॉक्स देखने से पहले देख लेते हैं global cues. Dow Jones 29 point, Nasdaq 5 point and यहाँ पे हमारा S G x two point दिखा रहा है। ये जो होगा हमें कल सुबह ही पता चलेगा कि क्या आउटकम आया हुआ है। Dollar index zero ninety six point fifty six, crude seventy two point forty one, U S D I N R जैसा हमारा जो मैं टारगेट आपको बताया था एक ही दिन में आ गया, सेवेंटी सिक्स थर्टी सिक्स यहाँ पे पहुँच गया है दोस्तों। जो यहाँ पे मेरा टारगेट था वो यहाँ पे पहुँच गया है। फिर अभी हम देखते हैं यहाँ पे U S D yield one point forty five चल रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे अभी जो देखने का है वो है U S D I N R है एंड सेकंड है ये डॉलर इंडेक्स। आज भी एफ आई आई ने करीबन थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीबन यहाँ पे आज शॉर्ट बनाया है, यानी कि इस कैश में सेलिंग हुआ है। फ्यूचर का डेटा अभी मैंने देखा नहीं है, मैं बाद में वो अपडेट कर दूंगा ग्रुप में, जहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों मैंने एक नया अभी शेयर करना आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है कि ये जो एक नया डेटा मैं डाला हूँ, तो अगर आपको पसंद आता है तो यहाँ पे आप कमेंट कर सकते हो, जहाँ पे आप देखते हो कि नेट पोजीशन ये आज का है, एक दिन पहले क्या था, दो दिन, तीन दिन और चार दिन। जैसे यहाँ पे आप एफ आई आई का देखते हो, चार दिन पहले इनका लॉन्ग पोजीशन था एटी सिक्स थाउजेंड, वो कम होते होते यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड हो चुका है।
राइट। तो यहाँ पे आपको देखना है कि ये अगर रेड में जाएगा तो यहाँ, और आप देखोगे रिटेल, रिटेल 2000 से कंटिन्यू 54,000 आया हुआ है। प्रो यहाँ पे कंटिन्यू उनका न्यूट्रल पोजीशन बना के चल रहा है, यानी कभी प्लस माइनस फाइव थाउजेंड के आसपास, पर ओवरऑल नेगेटिव में ही यहाँ पे चल रहा है। ये कॉल एंड पुट दोनों का है। अगर ऐसा कुछ आपको पसंद आता है तो दोस्तों आप कमेंट कर सकते हो वीडियो के यहाँ पे कमेंट में कि हाँ ये डेटा कुछ अच्छा है जो आपको काम आता है। पहला हमारा स्टॉक है maxhealth. तो maxhealth में क्या है कि यहाँ पे एक डबल टॉप बनाया हुआ है, ये एक बेरिश एंगल्फिंग था, आज इनसाइड बार बना हुआ है। ऐसे कैंडल एक अच्छा परफॉर्म करते हैं जब एक फॉल डाउन यहाँ से फॉल देते हैं। पर आपको जो शॉर्ट करना है वो क्या करना है कि जो मदर बार का कैंडल रहता है उसी के नीचे आपको शॉर्ट करना है। एग्रेसिव हो तो आज के लो के नीचे शॉर्ट कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे 378 के नीचे शॉर्ट कर सकते हो। <clears throat> तो आपको यहाँ पे मिलेगा आपका टारगेट फाइव, फाइव से सेवन पॉइंट का मिल सकता है। कुछ लोग जो, अ, इनसाइड बार देखते हैं वो ऐसा कैंडल देख के ऐसे इनसाइड बार में करते हैं। दोस्तों कभी भी इनसाइड बार आप ट्रेड करते हो, एक तो क्या होना चाहिए कंडीशन, डबल टॉप है, बॉटम support resistance, ऐसा देखो, बीच में कहीं मत देखो। सेकंड, आपका मदर बार स्ट्रांग होना चाहिए। ऐसा वीक मदर बार होगा तो फिर आपका वो एक्टिव होगा तो भी फेल हो जाएगा। तो ऐसा देखा करो कि कहाँ पे बन रहा है, बीच में कहीं पे बन रहा है अवॉइड करो, राइट। हर एक पैटर्न का एक इम्पोर्टेंस रहता है पोजीशन, उस हिसाब से आप ट्रेड करो। सेकंड है माइंट्री। माइंट्री यहाँ पे जैसा ये वेव्स पैटर्न जो है उसी के हिसाब से यहाँ पे चल रहा है। ये हमारा रेजिस्टेंस है, काफ़ी टाइम से मैंने यहाँ से दिया था ये ड्रॉ करके, जब ये 22 नवंबर था अभी तक ये वही फॉलो कर रहा है, तो हम इसको ये ड्रॉ को कंटिन्यू करेंगे। आज इसने एक कैंडल बनाया है, एक मारूबुजू कैंडल बनाया है, हाई के पास ही वो ओपन हुआ था, लो के पास इसने क्लोज दिया है। कल भी शॉर्ट करना इसको 4540 के नीचे, आपका टारगेट 30 टू 50 पॉइंट इसमें रहना चाहिए। फिर है पेटीएम। पेटीएम का आज अच्छा सा सेल ऑफ आया था। अगर आप देखते हो वॉल्यूम कि यहाँ पे ये जो स्लोली मूवमेंट आ रहा था, ये कंसोलिडेशन, उसके बाद एकदम से यहाँ पे गैप डाउन हुआ और वहाँ से फर्दर फॉल आया। पर ये जहाँ पे पिछली बार हमने एक बाउंस मिला था सेकंड डे, उसी जगह से हमने आज बाउंस किया है 1296। ये एक पॉजिटिव कब होगा, जब हम आज इसके हाई के ऊपर निकलेंगे, यानी फोर्टीन वन फोर थ्री जीरो। तो आप इसको दो तरीके से ट्रेड कर सकते हो। वन, एक लॉन्ग ट्रेड 1432 के ऊपर। आइडियल क्या होगा कि अगर कल ये इसी के नीचे खुलता है, यानी क्लोज कहाँ पे हुआ है 1379, अगर ये खुलता है 1370 के नीचे तो आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो फिर से for the target of 15 to 25 point.
अब हम देख लेते हैं कि कल को intraday में कैसे ट्रेड कर सकते हैं। अगर कल हमें यहाँ पे कॉल पुट लेना है तो कौन सा कॉल या पुट एक हमें अच्छा सा बोले तो jackpotexpiry भी बोल सकते हैं, वैसा हमें एक यहाँ पे ट्रेड मिल सकता है। तो पहला ये यहाँ पे nifty है, जो ये यहाँ पे जो मैंने दो हमने सिनेरियो डिस्कस किया था। फर्स्ट हम यहाँ पे ओपन होते हैं तो ओपन यहाँ पे नीचे हुआ तो ये एक हमारा सिनेरियो इनवैलिड। सेकंड क्या था, खुलने के बाद ऊपर आएगा फिर नीचे जाएगा। सिमिलर अगर आपने देखा हो तो आज हुआ था, खुलने के बाद ऊपर आया फिर नीचे गया था मार्केट। तो अभी इसको भी डिलीट कर देते हैं। <coughs> और ये एक सिंपल ट्रेंड लाइन आप देखोगे हर बार वहाँ से रिजेक्शन आता हुआ है। तो आप देख सकते हो कि एक छोटा सा सिंपल सा स्टडी भी आप करते हो तो एक आपको हेल्प करता है कि हाँ यहाँ से मुझे रिजेक्शन आता है तो मैं शॉर्ट कर सकता हूँ। सेकंड यहाँ पे एक एम पैटर्न बनाया। तो अब इसको कैसे ट्रेड करना है दोस्तों, अगर कल कुछ फेड का मीटिंग में कुछ नहीं आता और अच्छा सा हमें गैप अप मिल जाता है, सुन समझो कि करीबन 320 या 350 हमें मिल गया एक 150 पॉइंट का गैप अप, तो आप यहाँ पे एक सेल कर सकते हो with the small stop loss 385। अगर आप ओपन होते हो इस जगह पे thirty seventeen thousand three hundred and sixty. Second क्या होगा, इसको मैं आगे ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, आपको लॉन्ग नहीं जाना है जब तक हम इसके ऊपर 15-20 मिनट टिक जाए, तब तक हमें नहीं जाना है, जैसा हमने कल भी बात किया था। तो आपको जो जैकपॉट का जो मिलेगा वो कैसा मिलेगा कि आपका नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा है, 17,060। In case if we open gap down around here, तो जैसे गैप डाउन ओपन होते हैं फिर हम यहाँ पे पूरा दिन निकाल देते हैं एक दो घंटा। फिर जब ये ब्रेकआउट होगा तब हम इसको एक यहाँ पे बाय करेंगे, कौन सा 17,100 का कॉल बाय करेंगे और हमारा टारगेट रहना चाहिए 17,200। तो क्या होगा कि आपका जो कॉल होगा एटलीस्ट 2-3 गुना यहाँ पे हो जाएगा। और इसके नीचे ब्रेक होता है तो क्या होगा कि इसके नीचे अगर मान लो कि कंसोलिडेशन के बाद में गिरा तो ये सीधा फिर 850 तक ये जा सकता है। तो इसको मैं ब्लैक बना देता हूँ। तो ये हमारे दो सिनारियो हो गए जैकपॉट के। यहाँ पे पुट बाय करना है, यहाँ पे ऊपर कॉल। आइडियल कब होगा, जब साढ़े बारह से एक बजे के बीच में अगर ये ब्रेकडाउन आता है तो एक अच्छा सा आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। ऊपर की साइड खुला तो हम आप यहाँ पे थर्ट सेवनटीन फोर हंड्रेड का कॉल शॉर्ट कर देना। इसके नीचे अगर फ्यू-, फ्यूचर भी शॉर्ट करते हो तो आपका यहाँ पे फिर टारगेट रहना चाहिए वो 200, क्योंकि ये जो सपोर्ट है फिर से यहाँ पे सपोर्ट का काम करेगा, उस हिसाब से आपको यहाँ पे ट्रेड बनेगा।
banknifty, banknifty ने यहाँ पे एक जैसा हमारा था कि ये कंसोलिडेशन करेगा, उसने वही किया, तो ये एक इग्नोर हमारे लिए। सेकंड, ओके, तो अभी के लिए हम इसको ये एक फर्दर स्ट्रेट ही मैं लाइन करता हूँ, क्योंकि आज भी इसने ऊपर में ही सपोर्ट लिया था। और ये तो हमारा जो ट्रेंड लाइन कंटिन्यू आ रहा है, मैं इसी को कंटिन्यू करता हूँ। ओके, तो कल के लिए अगर आपको इसमें ट्रेड लेना है, आपको ट्रेड मिलेगा अच्छा, वो nifty में मिलेगा, banknifty में नहीं मिलेगा, क्योंकि ये यहाँ पे काफ़ी टाइम कंसोलिडेट हुआ है। nifty बैंक में, nifty बैंक में कब मिलेगा आपको, जब ये 37,100 के ऊपर टिका तो ही आपको एक शॉर्ट कवरिंग मिलेगा, जो यहाँ पे वापस 37,500 जाएगा। ये याद रखना। अगर यहाँ पे हम इसी लेवल पे खुलते हैं और पूरा यानी बारह साढ़े बारह तक यहाँ पे ही चलता है, फिर ब्रेकआउट देता है, तो आप यहाँ पे 37,100 का कॉल बाय करना, जो आपको यहाँ पे डबल से ट्रिपल यहाँ पे मिल सकता है। नीचे में कहाँ पे मिलेगा आपको, यहाँ पे अगर गैप डाउन खुलता है, गैप डाउन भी कितना, अगर 500 के आसपास खुलता है, तो फिर हमें फिर से यहाँ पे nifty की तरह ही हमें देखना है, और फिर यहाँ पे डिसाइड होगा कि हमें ये 37,000 या यहाँ पे फर्दर डाउन 36,000 तक जाता हुआ हमें दिख सकता है। तो ये हो गया एक गैप डाउन का सिनारियो। ये हमारा कंसोलिडेशन सेम, यानी कि कोई न्यूज़ में कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, मार्केट फ्लैट ओपन हुआ, कंसोलिडेट किया, फिर ब्रेकआउट दिया। ये एक सी-, तीन सिनारियो हमारे लिए कल के लिए है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कल आप अच्छा सा प्रॉफिट भी कमाओगे। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.